1819 की बात है कि एक दिन एक ब्रिटिश अफसर जॉन स्मिथ शिकार की खोज में अजंता गांव के पास तक पहुंच गया, मगर उसे इस बात का पता न था कि वह किस गांव के पास है। वह बहुत देर तक पहाड़ियों में मारा-मारा घूमता रहा, किंतु शिकार न पा सका। अचानक उसे एक लड़के की कर्कश आवाज सुनाई दी। शिकारी कैप्टन ने अपने कदम तेज किए और आवाज तक पहुंच गया। लड़के ने जब यूरोपियन साहब को देखा तो शेर के मिलने का स्थान बताकर बख्शिश के लालच में उसने सामने के पेड़ों के झुरमुट के बीच से एक स्थान की ओर संकेत किया और बोला, साहब, वह देखो। साहब ने उंगली की दिशा में जो कुछ देखा वह शिकार नहीं था, बल्कि घनी हरीतिमा के अंतराल में बैंगनी पत्थरों के खंभों के बीच सुनहरे लाल रंग में कुछ ऐसी चीज थी जिससे कैप्टन साहब प्रसन्न हो गए। वे एक ऐसी नायाब चीज का पता दुनिया को देने जा रहे थे जो वास्तुकला की दृष्टि से निश्चय ही महत्वपूर्ण थी। उन्होंने तुरंत गांव वालों से कुल्हाड़ी, भाले और टॉर्च लेकर पहुंचने को कहा और इस प्रकार उस लड़के की मदद से सदियों से भूले अजंता के गुफा मंदिरों तक पहुंचने का रास्ता साफ हो सका। फलस्वरूप सारा जगत बौद्ध कला की इस महान अनुपम उपलब्धि से परिचित हो सका। हाँ या नहीं में उत्तर दें। सही मेल कीजिए। कथा को गद्यांश के अनुसार क्रम दें। पुनः प्रयास करें।